फ्रेंड्स ये नाइजीरिया की ट्रडिशनल गेम है जिसका नाम है आयो ये एक ऐसी बॉर्ड गेम है कि जिसको हम एडुकेशनल बेस भी कह सकते हैं और या तो फिर मैठेमेटिक स्किल डेवलपमेंट गेम भी कहते हैं तो चली इसको देखते हैं और उसके बारे में जानते ह तो चली इस वीडियों में जाने तो चली हम आयो गेम के बारे में जानना शुरू करते हैं मार्मों का यूज कर सकते हो डिह डिप ट्रें का यूज भी गेम और आप चाहो तो शेल्स का यूज़ करके भी ये गेम खेल सकते हो। अधिक एकदम सिंपल गेम है उसको खेलना बहुत ही आसान है तो अधिकल ये गेम आंठ या उससे ज्यादा के शीट या फिर मार्बल या फिर शेल्स के साथ खेली जाती है पर फिरहां लंबा वीडियो हो जाएगा तो इसलिए हम लोग 5 shells के साथ खेल रहे हैं इसको Friends इसमें सिफ 2 प्लेयर खेल सकते हैं ये 2 प्लेयर की गेम हैं 1st प्लेयर 2nd प्लेयर ऐसे 2 ही प्लेयर खेल सकते हैं हर एक प्लेयर के पास 6 holes होते हैं और उसका एक personal hole होता है चलिए 4 spare अपना खेल खेलेंगे चलिए 4 spare अपना गेम स्टार्ट कर सकते हैं इसमें कोई भी hole मैंसे आप shells ले सकते हैं लेकिन अभी मैं ये hole से shell लूँगी ये hole मैंसे shell लेकर मैं हर एक hole में ये shells आपको ऐसे डाले हैं ये next shell है इसमेंसे हम shell डालेंगे अब आप यहां पर देखेंगे कि यहां एक empty hole है तो इसे हम wipe कर देंगे और चो next two holes है उसमेंसे shell ले लेके और ये हो गया मेरा अपना shell दो hole यानि की first player का hole और second player का hole first and second है तो चलिए मैं second player हूं तो मैं game start कर रही हूं तो यह मैंने shells ले लिए और one by one मैंने डालना शुरू किया है ओ मेरा जल्दी आगया wipe and only one okay then first player start okay तो मैं यह hole मेंसे shell लोंगी और अब सब में वापस डालती जाती हूं इसमें दो आ गया next इसमें क्या करना है आपको calculation ही करना है कि यह shell मैंने लिया तो next में कितना है और कब मेरे पास एक empty hole आएगा क्यूंकि आप calculation करेंगे ना तो बहुत बड़ा calculation हो जाएगा तो इसमें सिफ guessing game है आपको guess करना है अब यहां पर देखरें कि मेरे पास चार शेल आए तो यह मुझे ले लेने है और मेरे personal hole में डाल देने है अब इसके जो next hole था वो empty है तो इसको wipe करेंगे और next दो holes में से ले रहेंगे shells और यह होगा मेरे personal अभी मैं start कर रही हूं अपना game तो sorry मेरे पास यह four cells आगे हैं इसको में ले लेती हूं अपने hole में अभी again मैं start कर रही हूं तो मेरे चार आए मैं ले लेकिए हूं अपने इसमें से दोनों साइड पर जब भी किसी के पास चार shells आते हैं यानि कि first player के साथ या फिर second player किसी के भी पास चार shells आते हैं तो उसको ले लेने हैं और अगर फर्स player वापिस start करें अपनी game तो मेरे देखें वापिस चार आगा तो यह मैं ले लेती हूं अब यह start करूंगी और two anti-air wipe किया और नो एक ही shell आया सिफ अब यह मैं start कर रही हूं अब मैं यह सबसे ज्यादा shells पच्छे गीम में ले लेती हूं अब यह देख सकते हैं कि बहुत सारे empty holes हो गये हैं अब मेरे 4 shells आग़े तो ने ले लेती हूं अब देख सकते हैं वापिस मेरे 4 आगए तो यह मैं ले लेती हूं अब आप देख रहे हैं कि इनके पास बहुत ज़्यादा है और मेरे पास बहुत कम है चली हम लोग काउंटिंग कर लेते हैं बट बाइदवे मैं विनर हूं आएंब भी न चली हम काउंटिंग स्टार्ट करते हैं मैं भी स्टार्ट कर रहे हूं इच होल में फाइर थे तो हम उसे साब से काउंट करेंगे लग रहे है कि second player के last two holes खाली रहने वाले तो मैं 5 यहां के और 5 यहां के 5 and 5 10 और इधर 11 इलेवन shells के साथ मैं loser हूँ तो आप देख सकते मैं कितने सारे shells यहां कि पूरे टोटल 11 shells के साथ जीत गई हूँ तो फ्रेंट्स इस तरीके से यह game खेलना एक दम सिंपल है फ्रेंट्स आयो गेम के rules आपको हिंदी और इंग्लिश में description box में मिल जाएंगे